BLACKBEARD सच में एक मास्टरमाइंड है। अगर BLACKBEARD ने इस चैप्टर के अंदर जो चाल चली है वो भाई काम कर गई, फिर तो BLACKBEARD को रोकना काफी मुश्किल होगा। बट उसके साथ साथ यहाँ पे हम लूफी वर्सेस Saturn और इवन भाई सांजी वर्सेस किजारू की फाइट भी देखेंगे। और जोरो, हाँ भाई वो भी है इस चैप्टर के अंदर। सो फटाफट से वीडियो को कर दो लाइक और हाँ भाई सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि इस महीने के एंड तक हमें 25 के सब्सक्राइबर का गोल पूरा करना है। चैप्टर का टाइटल है I was looking for you. ऐसा कोई लव से रिलेशन नहीं है भाई चैप्टर के टाइटल का, लेकिन अगर तुम लोग सिंगल हो तो भाई मेरी तरफ से तुम्हें हैप्पी वैलेंटाइंस डे, और अगर तुम लोग सिंगल नहीं हो तो भाई बाबू सोना बाद में कर लेना, पहले वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चैप्टर में भाई हम देखेंगे कि जो जायंट वॉरियर पायरेट्स हैं वो एक एक करके सारी मरीन्स की जो शिप है उसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। लेकिन क्योंकि ये जायंट वॉरियर पायरेट्स का एक पूरा ग्रुप है तो यहाँ पे जो डोरी और ब्रोगी है वो अकेले नहीं आए हैं, बल्कि अपने पूरे क्रू को साथ लेके आए हैं। और क्योंकि ये क्रू सौ साल पुराना है तो यहाँ पे भाई हम देखेंगे एनीज लॉबी के दो गार्ड्स को, जो कि है काशी एंड ओइमो। हाँ भाई इन दोनों को तो तुम जानते होगे, हमने इन्हें एनीज लॉबी में देखा था जहाँ पे दोनों गेट कीपिंग कर रहे थे। सो, हमने एनीज लॉबी के टाइम में ही देख लिया था कि इनके स्ट्रॉ हैट के साथ काफी अच्छा खासा कनेक्शन बन गया था, तो यहाँ पे वो स्ट्रॉ हैट्स की मदद तो करेंगे ही, और ऊपर से वो जायंट वॉरियर पायरेट्स में है तो भाई उनका मदद करना तो बनता ही है, क्योंकि स्ट्रॉ हैट्स ने इन्हें बताया था कि जो डोरी और ब्रोगी वो जिंदा है और वो अपना ड्यूअल करके काफी जल्द एल्बाफ में जाने वाले हैं। सो, क्योंकि अब ये लोग मरीन शिप्स को डिस्ट्रॉय करके एगहेड के काफी क्लोज पहुंच गए थे, तो भाई यहाँ पे उसॉप मॉनिटर रूम से इन्हें देख लेता है और वो इन्हें देख के यहाँ पे काफी सरप्राइज था कि आखिर ये लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं। बट भाई मन ही मन यहाँ पे उसॉप तो काफी कुछ हो रहा था, ही वाज लाइक हम यहाँ पे बच जाएंगे, क्योंकि आखिर साथ तो भाई वो लोग स्ट्रॉ हैट्स का ही देंगे ना। अब देखो जोरो फैंस तुम थोड़ा डिसअपॉइंटेड हो सकते हो, क्योंकि भाई मानो या फिर ना मानो जोरो अभी भी यहाँ पे लूची से फाइट कर रहा है और उसने यहाँ पे लूची को अभी तक नहीं हराया है। और यहाँ पे हम इस चैप्टर के अंदर उनकी बैटल भी देखेंगे जहाँ पे वो लोग कुछ बातें भी कर रहे थे। अब भाई काफी ज्यादा टाइम तो नहीं बीता जोरो और लूची को फाइट करते हुए, बट ये कंसीडर करते हुए कि लूची अपनी अवेकनिंग फॉर्म में फाइट कर रहा है तो मे बी यहाँ पे जोरो को थोड़ी मुश्किल हो रही है उसे फाइट करने में। बट वो नोज भाई, क्या पता यहाँ पे जोरो बस खाली बातों में लगा हो टाइम पास कर रहा हो। तो भाई मैं तो जोरो को यही कहूंगा कि जल्दी हराई से, आई I mean mean, भाई हमें काफी जल्द एल्बाफ निकलना है।
कल सुबह पनवेल निकलना है।
जिसके बाद यहाँ पे हम लूफी को देखते हैं जो कि बॉनी को रोते हुए देख रहा था और वो उससे पूछता है कि आखिर तू रो क्यों रही है। तो बॉनी यहाँ पे उससे कहती कि वो उसे कब से ढूंढ रही थी और यही इस चैप्टर का टाइटल है, I was looking for you. But Luffy was like पर क्यों, मैं तो हमेशा से तेरे साथ ही था। अब वैसे तो ये जो लाइन है वो तुम्हें काफी फनी लग सकती है, लेकिन अगर इसे इसी वर्ड्स में कहा गया है तो भाई ये स्टोरी के अकॉर्डिंग काफी इमोशनल टच देती है। लाइक लोग कहते हैं ना कि मैं भगवान को ढूंढ रहा हूँ, पर जो भाई भगवान है वो तो हर जगह पे है, सो आखिर उन्हें ढूंढने की क्या जरूरत है। सेम विद लूफी, जिसको भाई Onepiece के अंदर गॉड का टाइटल मिला हुआ है। बट मुझे पता है कि यहाँ पे लूफी इस रेफरेंस में कह रहा होगा कि एगहेड के अंदर बॉनी लूफी के साथ ही थी, तो आखिर बॉनी उसे क्यों ढूंढ रही है। बट एनीवेज यहाँ पे लूफी ने बॉनी को डिस्टॉर्टेड फ्यूचर टेक्निक यूज करके लूफी के जो गियर थ्री जैसा मूव था उसे यूज करते हुए देखा था। बट लूफी वाज लाइक तेरी टेक्निक तो काफी अच्छी है, लेकिन यूज करने का तरीका थोड़ा कैजुअल है। I mean यहाँ पे लूफी कहता है कि उसका ये अटैक वीक था और अब लूफी यहाँ पे दिखाएगा कि ओरिजिनल अटैक कैसा होता है। और ये कहते ही भाई लूफी सैटन के ऊपर कूद पड़ता है, जहाँ पे सैटन से बदला लेने के लिए लूफी भाई सैटन के मुंह पे भर भर के गम गम गैटलिंग की जगह एक न्यू मूव यूज करता है, जिसका नाम था गम गम डॉन गैटलिंग, जिसके फोर्स की वजह से सैटन काफी दूर जाके गिरा। किजारू भी यहाँ पे साइड में गिरा हुआ था, लेकिन वो लूफी को छोड़ के भाई बॉनी और kuma के ऊपर अटैक करने का ट्राई करता है, लेकिन इससे पहले कि वो ऐसा कर पाए यहाँ पे भाई सांजी सामने आता है और उसके लेजर वाले अटैक को ब्लॉक कर लेता, जिसे देख के यहाँ पे फ्रैंकी और इवन किजारू भी सरप्राइज था कि यहाँ पे सांजी ने भाई लेजर वाले अटैक को ब्लॉक कर लिया है। बट सांजी यहाँ पे इस चीज का जस्टिफिकेशन देते हुए कहता है कि power of love is stronger than any laser, और ऐसा कुछ यहाँ पे वो कहता है। अब भाई पता नहीं यही लाइन कही गई है या फिर कुछ और, क्योंकि भाई अभी तक तो बॉनी को बच्चे फॉर्म में देख रहा था, तो यहाँ पे इसका बॉनी के ऊपर सिम्प करना I don't know भाई, क्योंकि everything after 12 is lunch for Sanji, so who knows, कुछ भी हो सकता है। बट एनीवेज यहाँ पे सांजी का किजारू के अटैक को ब्लॉक करना मुझे भाई इतना शॉकिंग तो अभी नहीं लगता है, क्योंकि हम सब कहीं ना कहीं जानते थे कि जो सांजी है वो कभी ना कभी किजारू से फाइट करेगा ही। सो बिना किजारू के अटैक को ब्लॉक करके फाइट करना पॉसिबल तो नहीं था ना। सो this confirms कि फिलहाल के लिए हम सांजी से किजारू की फाइट देखेंगे, which is good for Sanji fans, क्योंकि भाई काफी टाइम बाद सांजी को किसी आर के अंदर सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट अपोनेंट से फाइट करने का चांस मिल रहा है। सो अभी किजारू यहाँ पे सांजी के साथ बिजी होगा, जिसका मतलब अभी हम लूफी वर्सेस सैटर्न की फाइट को भी देख पाएंगे, जहां पे मे बी बॉनी इस फाइट में पार्ट ले, क्योंकि आखिर उसे भी अपने फादर का बदला लेना है, क्योंकि उसने नीका को अपनी आंखों से देख लिया है, तब उसको बिलीव हो गया है नीका के ऊपर। हाँ भाई ये तो नहीं कहूंगा कि बॉनी यहाँ पे लूफी की तरह लिटरली नीका बन जाएगी और हंसने लगेगी, that would be so cringe for One Piece fans, but at least यहाँ पे हम गम गम वाले कुछ मूव्स तो देख ही सकते हैं उसकी तरफ से। लेकिन उससे पहले सैटर्न जहाँ पे जाके गिरा था भाई, उसके आगे Blackbeard पायरेट्स के दो मेंबर आ जाते हैं। यस भाई they are here. देखो मैंने कहा था कि यहाँ पे Blackbeard के दो मेंबर्स आ सकते हैं और यहाँ पे दो ही मेंबर्स आए हैं, जिसमें से एक तो भाई कैटरीना है, लेकिन जो दूसरा मेंबर है वो लाफिटे की जगह भाई वैन ओगर है। अरे वही बंदा जो Blackbeard का स्नाइपर है और जिसके पास टेलीपोर्टेशन वाली पावर्स है। वो दोनों यहाँ पे सैटर्न के आगे खड़े थे और Blackbeard के गोल्स और मोटिव्स की बात कर रहे थे, लेकिन उसके साथ साथ भाई यहाँ पे उन्होंने Blackbeard के लीनेज के बारे में कुछ मेंशन किया, जिसके बारे में शायद से सैटर्न पहले से जानता था। मतलब मे बी यहाँ पे मैं Blackbeard के क्लैन या फिर उसके पास्ट के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि आखिर वो कौन सी रेस से बिलोंग करता है या फिर उसका रियल मोटिव क्या है, क्योंकि अब Blackbeard अपनी फाइनल चाल चल रहा है, जहाँ पे कैटरीना और वैन ओगर का एगहेड में आना उसका ही प्लान था। क्योंकि यहाँ पे हम देखते हैं कि जो कैटरीना है वो भाई सैटर्न को टच करती है और कहती है कि अब हमारा प्लान पूरा हुआ, और जो वैन ओगर है वो अपनी एबिलिटी का यूज करके फिर दोनों को बाहर ले जाता है। जहाँ पे फिर हम देखते हैं कि भाई जो कैरिबू है वो उन दोनों को अप्रोच करता है और उनसे कहता है कि मैं Blackbeard को बहुत ज्यादा एडमायर करता हूँ और उसका ड्रीम है Blackbeard पायरेट्स में जुड़ने का। सो मे बी यहाँ पे हम कैरिबू को भाई Blackbeard के साथ जुड़ता हुआ देख सकते हैं, जिसका मतलब समझ रहे हो तुम भाई, यहाँ पे काफी कांड होने वाले हैं Onepiece के अंदर। क्योंकि देखो भाई Blackbeard के पास दो डेल फ्रूट्स हैं, उसके पास वानो और जो से मिले दो पुलिस भी है जो कि उसने लॉ से ले लिए थे, और मे बी उसके पास बिग मॉम वाले रोड पॉलिस की कॉपी हो, जो कि उसको वैन वगैरह या आओकी ला के दी होगी। उसके पास यहाँ पे मरीन का हीरो गार्प भी है। और अगर कैरबू भी यहाँ पे BLACKBEARD के साथ जुड़ गया तो यहाँ पे भाई BLACKBEARD जान लेगा कि जो प्लूटोन और पोसाइडन है वो आखिर कहाँ पे है, क्योंकि दोनों की लोकेशन के बारे में कैरबू जानता है, क्योंकि दोनों टाइम वो स्ट्रॉ हैट के साथ प्रेजेंट था। और लास्ट बट सबसे मेन चीज, क्योंकि यहाँ पे कैटेरिना ने सैटर्न को टच करके बोला कि अब उनका मिशन कंप्लीट हो गया, तो मेरा जो यहाँ पे अंदाजा था वो सही हुआ कि जो BLACKBEARD है वो सैटर्न को यूज करने वाला है गवर्नमेंट से डील करने के लिए, लेकिन उसके लिए उसे सैटर्न को किडनैप करने की जरूरत नहीं है, बल्कि अब जो कैटेरिना है वो सैटर्न की कॉपी कर सकती है अपनी डेविल फ्रूट पावर्स की मदद से। अब जो कैटेरिना है उसके डेविल फ्रूट पावर्स के बारे में कंप्लीटली रिवील तो नहीं किया गया, बट मे बी हो सकता है कि वो उनकी शक्ल के साथ साथ उनकी मेमोरीज को भी देख पाए या फिर उनके डेविल फ्रूट पावर्स को भी कॉपी कर पाए, जो कि भाई BLACKBEARD के लिए काफी यूजफुल होगा। आई मीन गोरोसे की जो मेमोरीज है उसके अंदर भाई काफी सारे राज छुपे हुए हैं जिसको जान के BLACKBEARD काफी कुछ अचीव कर सकता है। और अगर BLACKBEARD का यही प्लान है फिर तो भाई अब तक का सबसे बड़ा गेम चेंजर मूवमेंट होगा। वेल, इस चीज की बात तो हम चैप्टर के एक्सप्लेनेशन टाइम पे करेंगे ही। सो अगर तुम्हें जानना है कि क्या है BLACKBEARD का असली प्लान, आखिर क्या है उसकी लीनेज, सो ये जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसमें चाहे तुम हाकी फेंक के मारो या फिर भाई अपनी गर्लफ्रेंड, मुझे नहीं पता भाई क्लिक करना चाहिए। मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।